आजकल सभी टेलिकॉम ऑपरेटर्स की तरफ से काफी जादा नय नय रिचार्ज प्लान्स लाँच किये जा रहे हैं तो ऐसे में Vodafone Idea V की तरफ से एक सबसे सस्ता रिचार्ज प्लान इंट्रोड्यूस किया गया है तो चलिए इसके वारे में इस वीडियो में हम डिसकस करते हैं कौन सा वह प्लान है क्या-क्या बेनफिट मिलेगा वैसे यह जो प्लान है वो एक स्पेसल प्लान है तो उसके वारे में हम पूरा डीटेल में इस वीडियो में जानने वाले हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करिए और हम जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं वैसे तो Vodafone Idea V की तरफ से यहाँ पे जो सबसे सस्ता recharge plan आता है वो है 79 रुपीज का जिसमें यहाँ पे आपको 64 का talk time मिलता है, 200 MB का data मिलता है और 21 days की validity के साथ यह वाला plan आता है लेकिन यहाँ पे Vodafone Idea V ने यहाँ पे partnership किया है Sony Lib के साथ और यहाँ पे एक plan को introduce किया है जो की 82 रुपीज का है जिसमें यहाँ पे आपको 4 GB का data मिलेगा यानि कि 20 रुपे पर GB का cost आपका पड़ेगा 14 दिनों की validity के साथ यह वाला plan आपको मिलेगा जिसमें आपको कोई भी calling और कोई भी SMS का benefit इस वाले plan के साथ नहीं मिलेगा लेकिन जो special चीज है वो है Sony Lib Premium का subscription जो कि 299 रुपीज का आता है यानि कि 28 days का subscription आपको मिलेगा Sony Lib का जो कि 299 रुपे का आएगा अगर आप अलग से लेने जाएंगे जिन लोग को नहीं पता मैं आपको बता दू कि Sony Lib एक OTT platform है जहां पर आपको बहुत सारे content देखने के लिए मिल जाते हैं जैसे कि Scam 1992, Rocket Boys और भी ऐसे बहुत सारे content आपको वहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे तो यह एक काफी अच्छा platform है जहां पर आपको काफी अच्छे-च्छे content देखने के लिए मिलते हैं वैसे आप हमें comment section में बताना कि क्या आप किसी OTT platform का यूज करते हैं कि नहीं और करते हैं तो कौन सा OTT platform को आप ज़्यादा तर यूज करते हैं बाकि आप इस वीडियो को like करके share भी कर देना और मैं मिलता हूँ आप से एकली वीडियो में बाए